हेलो फ्रेंड्स, यू आर वैलकम इन मिलियन कंसेप्स ओफ इंग्लिस, टीजीटी, पीजीटी और ग्रामर के लिए किसी भी क्वेरी के लिए कभी भी मुझसे इस नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, हम इसा बात होगी, हम पढ़ रहे हैं, हैं, synthesis of sentences, तो simple sentence क्या होता है, compound क्या होता है, complex sentence क्या होता है, इसको हम पिछले पढ़ चुके हैं, इनकी definition पढ़ चुके हैं, पिछले वीडियो में आप जाकर के तुरंत देख लें, दूसरी बात, हम आज जो पढ़ने बाले हैं, वो है, synthesis of simple sentence, तो synthesis of simple sentence क्या होता है, इसका अर्थ यह है, कि दो या दो से अधिक, simple sentences को जोड़ करके, एक simple sentence बनाया जाता है, तो इसकी जानकारी के लिए, जरूरी है कि हमको एक simple sentence क्या है, क्या होता है, कैसे पहचानेंगे, तो उसके लिए simple sentence की definition हमको आनी चाहिए, तो एक simple sentence का अर्थ है, हमको यही लाई नियाद है, तो हमको simple sentence की definition पता है, कहने का अर्थ यह है, कि जिस sentence में एक finite बर्थ होती है, अर्था जिसमें एक subject या एक predicate होता है, एक subject sentences, इनके आपके पास one, two, three, simple sentences हैं, तो इसका मतलब है, three आपकी finite verbs होंगी, जितने simple sentences, उतनी finite verb, तो इन तीनों को जोड़कर, अगर हम एक simple sentence बनाते हैं, तो natural है, कि उनमें एक ही finite verb रखेंगे, तीन को बदल करके, हम एक ही finite verb रखेंगे, तो कहने का अर्थ यह है, कि हम जितने भी rules simple sentence को बनाने के लिए पड़ते हैं, उन सबका एक ही object रहता है, कि सभी finite verb की form को change करेंगे, और एक finite verb रखेंगे, यही तो अर्थ होगा, चाहें हमारे पास जितने भी simple sentence हो, अगर हम को एक बनाना है, तो एक simple sentence के लिए हम को एक finite verb रखनी पड़ेगी, तो एक बार और बताते हैं कि finite verb होती क्या है, तो देखें, finite verb के समझने के लिए समझ लिए, कि the verb is used according to the number and person of the subject, जो बर्ब करता के number यानिके बचन, एक बचन और बहु बचन और उसके person, यानिके first, second और third person के आंसार बर्ब यूज होती है, उस बर्ब को finite verb कहते हैं, समझ लिजिए, इसे he is a good boy, तो हमने he के साथ इजपिरो किया है, I am a good boy, या you are honest, तो देखें, ये सब के हम साथ बचल रही है, तो जो बर्ब करता के अनुसार बचलती रहती है, ये जो टेंस के अनुसार लगती है, उस बर्ब को हम finite verb बोलते हैं, यसे present tense indefinite पर देखें, तो he plays hockey, I play hockey, और you play hockey, बदली हुई है, he के साथ एस और yes लगा है, और I और you के साथ बर्ब की first form है, यही जैसा करता बैसी क्रिया, एक बचल करता एक बचल करता बहुँ क्रिया, यही तो finite verb होती है, तो यह कहने का मतर करता के अनुसार जो क्रिया रखी होती है उसे हम finite verb कहते हैं तो समझ गया होंगे simple sentence में एक finite verb तो अब बात आती है कि हम simple sentence को बनाने के लिए जितने भी rules होंगे वो सब इन verbs को कम करेंगे और एक finite verb रखने का प्रयास करेंगे तो वो कौन-कौन से तरीके हैं वो समझ जी आप देखे एक simple sentence को बनाने के लिए हम by using participle हम participle करेंगे by using nominative absolute nominative absolute का प्रयोग करेंगे noun or gerund with preposition का यूचक करेंगे infinitive का यूचक करेंगे adverb प्रयूब्य फरेज का यूच verst 번 adjective का यूचक्टिप करेंगे conjunction end के साथ हम प्रयोग करेंगे और डाउन और फ्रेज इन अपोजिशन इसका हम प्रियोग करेंगे तो यह जितने भी आठ प्रियोग हैं इन सब का उद्देश जो है बर्ब को कम करना होता है केबल एक ही फिनिट बर्ब रखना होता है तो हमने जसा की बादा किया था कि हम पढ़ेंगे कि बाई यूजिंग पार्ट सीपिल के द्वारा हम पढ़ेंगे तो अब समझेए कि पार्ट सीपिल का आपका क्या होता है फिर हम पढ़ेंगे देखें पार्ट सीपिल जो होता है वो तीन प्रिकार के होते हैं एक होता है present participle दूसरा past participle होता है third होता है आपका perfect participle यह होता है आपका बर्ब की ing form और past participle होता है बर्ब की जो आपकी third farm होती है बैसे तो fourth farm बुलने en farm होती है यह और जो perfect participle होता है वो having के साथ बर्ब की third farm होती है विसेश तोर पर जो sentence को जोड़ने का काम होता है वो present participle और perfect participle के दुआरा करते है और हलाकि participle तो आप जानते ही है अच्छी तरह है कि यह बर्ब से तो बनता है लेकिन adjective की तरह काम करता है यहाँ पर बहुत बिस्तार से नहीं जाएंगे क्योंकि participle को हम पड़ चुके हैं तो यह बर्ब से बनता है और adjective का का काम करता है that's why इसको हम verbal adjective कहते हैं तो आप यहाँ पर समझे लिजिए कि present participle और perfect participle के द्वारा sentence को जोड़ेंगे तो सर्थ यही है कि हमने अभी आठ रूल्स पढ़े थे कि जानकारी ली थी तो उनके द्वारा हम simple sentence को जोड़ करके एक simple sentence बनाते हैं अब बात आती है कि participle के द्वारा हम simple sentence को कब बनाएं तो यह निकि किन सर्थों पर पर participle द्वारा sentences जोड़े जाते हैं यह भी तो पता होना चाहिए हमें क्या कैसे पता लगेगा कि हम participle के द्वारा ही जोड़ें हम infinitive के द्वारा या nominative absolute के द्वारा या हम adverb और adverbial phrase के द्वारा क्यों नहीं जोड़ रहें तो कोई conditions तो होंगी तो यह सर्थे हैं नंबर एक जिन sentences को जोड़ रहे हैं उन दोनो या तीनो मालो दोनो sentences में एक ही subject हो एक ही होना चाहिए ऐसा नहीं पहले sentence में कोई अलग है और दूसरे में कोई अलग है जैसे की एक सर्थ तो यह हो गई देखिए दोनों sentences में एक ही करता है तो कि अबर एक ही सर्थ काम नहीं करेगी एक और सर्थ है दूसरी है कि पहली क्रिया पहली जो बर्व है दूसरी बर्व के होने का कारण बने जिससे उसने सेर को देखा वह भाग गया तो उसका सेर का देखना और उसके फल सरूप भाग जाना हुआ है कास वो सेर को ना देख पाता नहीं देखता तो अपने रास्ते पे चला जाता नहीं भागता तो सेर को देखना एक कारण बना दूसरी क्रिया के होने का तो ये दो सर्ते हैं, तब हम participants का यूज करेंगे, बरना नहीं करेंगे, बरना और हमारे बहुत सारे rules हैं, तो ये धीरे धीरे सीखते जाएंगे, गारंटी से आपको समझ में आ जाएगा, तो इतनी बात समझ में आगी होगी, अब बात आते हैं कि हमने कहा कि present participle और perfect participle के द्वारा हमारे sentence बनते हैं तो कब क्या होता है present participle के लिए यह सर्थ लेगिए present participle के लिए दोनों participle के लिए लेकिन इसके लिए सर्थ क्या है इसमें क्या है पहली क्रिया के समाप्त होते ही तुरंट बाद दूसरी क्रिया सुरू हो जाए दूसरी क्रिया तुरंट शुरू हो जाए एक और भी सरसमझी बहुत इस्पस्ट हो जाएगा ऐसा लगे की पहली क्रिया के साथ साथ दूसरी क्रिया भी चल रही है अब समझे गया होंगे अब हम इस कंडिसन को समझते हैं उसने सेर को देखा बह भाग गया तो क्या ऐसा हुआ होगा कि सेर को दिखना बंद हो गया होगा और वो भाग गया हो सेर को देखता भी जा रहा होगा और भागता भी जा रहा होगा तो क्या करेंगे बही पहली बर्ब को बर्ब की फर्ष्ट फार्म में बदलेंगे और उसमें आइंज जोड़ देंगे तो आपका प्रिजेंट पार्ट सीपिल बन जाएगा तो देखेंगे उपर हमने क्या लिखाता ही सो अलायन ही रहनवे यही तो पड़ा था तो हम क्या करेंगे इस बर्ब को हम प्रिजेंट पार्ट सीपिल बना देंगे जो क्रिया कारण का काम कर रही उसको सिंग आलायन ही रहनवे कि यह हो गया तो यहư इसका आठ निकलेगा डेक करण wise अब बहर भाग गया तो यह इसका आठ निकलेगा इस सेर narrat करकर डेक कररकेiveness बहर भाग गया तो कहने का बत्तब है जहाँ आपका प्रेजेंड पार्ट शियफिल्म जुर्ऑता है इस प्रिजेंड पार्ट शियफिल्म जुर्ऑता है। कहां क्या पर कर्या करकेhan काति निकलता है। डेक्षरे यह ग्रेकर अघर और भी समझ लेते हैं अब पाख पाघ कंप्टी सर्ड करते हैं जब एक्जाम में आता है तो देखिये जितनी भी बर्व है किसी भी सेंटेंस में यहीं नहीं किसी भी सेंटेंश में जितनी भी बर्व हैं उसके लिए subject reference जरूर होता है तो देखिए इसमें subject ही है ran भी ही से जुड़ी है और sing भी ही से जुड़ी है दोनों ही बर्म के लिए subject difference ही है तो ये sentence सही है जब भी आप देखें जब present participle का प्रियोग होता है या perfect participle का प्रियोग होता है तो आप देख लेंगे कि हमारा subject reference सही है और नहीं है तो underline करना subject को इस तरह है और दोनों बर्म को देखना कि दोनों बर्म किस के लिए यूज हुई है एक example और देखते हैं तब आपको और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा sentence है the people saw flames लोगों ने लप्टों को देखा they ran to watch the burning house तो यहां पर देख रहे हैं लोगों ने लप्टों को देखा और लोग जो है जलते हुए घर की और भागे तो एक क्रिया के बाद तुरंद दूसरी क्रिया हुई ऐसा भी हो लग रहा होगा आपको कि वो लप्टों को देखते भी जा रहे हुँ और जलते हुए घर की तरह भाग भी रहे हुँ तो यह कंडिशन है और दोनों में एक ही करता है दोनों प्यूपिल है तो हम क्या करेंगे इस वैब को हम प्रिजेंट पार्ट सिब्ल बना देते हैं सिंग अलायन स्वरी सिंग फिलिम्स दा लगा लेजे क्योंकि दार दा क्या है सिंग दा फिलिम्स दा प्यूपिल रहन तो वाट्स दा बर्निंग हाउस तो यह हुआ आपका प्रिजेंट पार्ट सिब्ल द्वारा अब हम देखते हैं पर्फेक्ट पार्ट सिब्ल द्वारा अब पर्फेक्ट कार्य पूरी तरह से समाथ हो जाए तब दूसरा कार्य शुरू हो तो हम perfect participle का प्रियोग करेंगे तो पिछले आपने देखा कि present participle में पहले कार्य के साथ-साथ या पहले कार्य की तुरंत बाद दूसरा कार्य में शुरू होता है लेकि इसमें ऐसा नहीं है सेंटेंज देखिए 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 दस सर्वेंट कि सब्ड़ रूम कि ही है कि वेंट टू मार्केट हैये तो ऐसे में क्या करेंगे देखिए कामणा साफ करने काम पूरी तरह कर लिया होगा टो यह यह काम पूरी तरह समाप उसके बाद दूसरा काम सुरूओ तो ऐसे में जो पहले कारिये कि बर्व है उसको हम परफेक्ट पार्टसिब्ष बना देते हैं तो देखिए हैं है विए है विए स्वेप्ट दा रूम है कि दस्षर वैंट वैंट टू अ मार्केट उम्मीद करें समझ में आ होगा अगले देखते हैं और भी एग्जाम्पेल देखते हैं तो यहां तक रहा आपका पार्ट सीपिल के द्वारा जोड़ना सेंटेंस में एग्जाम्पेल और देख लेते हैं जैसे कि आई कि तुक माई फूड कि आई वेंट टू को लेज तो क्या लगड़ा है कि खाना खाते खाते गया होगा खाने के बाद ही गया होगा तो ऐसे में क्या करेंगे है बिंग के साथ थार्ड फार्म है बिंग टेकिन मैं फूड पूड आई प्रेंटो कॉलेज समझगे होंगे अब वो एक आद एक्जामपल और देखते हैं देखिए आई आई वाज हंगरी आई पुकू माई फूट तो ऐसे में हम प्रेंट पार्टी प्रेंगे तो क्या करते हैं बर्ब की सश्ट फार्म से पहले बर्ब की बेस फार्म समझे आई इंजी फार्म रखेंगे तो यहां करेंगे बींग हंगरी आई टुक माई फूट अब आप कहेंगे यहां बींग क्यों लिखा तो आपको बता दें अच्छी तरह पता होना कि यह बी होता है होना यह बेस फार्म है जिसका अर्थ होता है बेस फार्म है इसका अर्थ होता है होना इसकी फिस्ट फार्म होती है इज एम आर और इसकी सेकंड फार्म होती है बोज या बर थर्ड फार्म होती है बीन और जो इसकी प्रिजेंट पार्ट सीपल फार्म होती है यह जिसको आई एंजी फार्म बोलते हैं उसको बोलते हैं बीन तो नेचरल है कि इसमें से कोई सी भी बर्व सही, कोई सी भी बर्व सही, जहां यही क्यों नहों, आइएंजी फार्म तो यही रहेगी, तो इसलिए आपने किसी और से सुना होगा कि इज एम आर बाउज बर्व को हम बींग में बदल देते हैं, अरे भई इज एम आर बाउज बर्व को ही नहीं, हम इनकी प्रिजे बाउज या बर्व सबको बींग कर देते हैं, यही जो को बताया, तो इनकी नहीं का नतरा है, यह इसकी फार्म ही आइंजी यही होती है, और संकेंज देखते हैं, एक बस लाश्ट देख लेते हैं, लड़कों ने घंटी की आवाज को सुना, घंटी को सुना, उन्होंने क्लाश छोड़ दिया, तो अब कंडिशन लगाए, परफेक्ट पाट से पिल लगेगा या प्रिजेंट पाट से पिल, तो देखिए, सर्ते देखिए, लड़कों ने घंटी सुना, घंटी की आवाज बंद हो गई, अब उन्होंने सोचा, कि हमको क्लाश से निकलना चाहिए, तो क्या ऐसी सर्त रही होगी, नहीं रही होगी ना, क्या रहा होगा, लड़कों ने घंटी की आवाज सुना, जैसे ही निकल के बाह गंटी भी बजती रही लड़के क्लास से बाहर भी चलते रहे तो दोनों कार्ये पैरलल हो रहे हैं तो ऐसे में हम इस बर्ब को पिर्चेंट पार्ट से पिल कि हीर फिर्स्ट फार्म होती है हीरिंग दवैल दवाइस अब आप कोगे दे क्यों नहीं रखा अभी दे और दवाइस एक ही है तो नेचरला की बहाँ नाउन रखा जाता है पिर नाउन नहीं तो हीरिंग दवैल दवाइस लेफ्ट दा क्लास तो फ्रेंट्स हमारी राइटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है तो उसके लिए सोरी लेकिन समझ में आ रहा हो तो आप अपने मित्रों को फारवर्ट करें तो ये था ये पार्ट सी पिल दवारा सेंटेंस को जोड़ना उमीद कर रहे हैं आपको समझ मारा होगा थेंक यू ओल दा बेस्ट